आप सभी श्रोता बंधों को मेरा प्यार भरा नमस्कार उम्र बढ़ने के साथ साथ बालों का सफेद होना बेहद स्वभाविक है लेकिन बदलती जीवन शैली, प्रदूशन और खान पान की गड़बडी जैसी बहुत तेरे बदलाओं के फल स्वरूप बालों का कम उम्र में सफेद हो जाना, आज हर चार में से एक व्यक्ति की समस्या तो है हैं आप बालों की लाख कलरिंग कर लें, डाई से छुपा लें या सफेद बाल हटा लें, ये सब आपकी समस्या का प्रभावी हल कभी भी नहीं हो सकता है इसके लिए यह समझना बेहत जरूरी है कि इस समस्या की जड़ क्या है तो ही इस से निपटने में आपको आसानी होगी क्यों होते हैं समय से पहले सफेद बाल समय से पहले बाल सफेद होने के पीछे कोई एक कारण हो ऐसा जरूरी नहीं है इस समस्या के पीछे संभावित काणों में से कुछ भी आपके बालों को समय से पहले सफेद कर सकता है खान पान में गड़बडी की समस्या से भी बाल समय से पहले सफेद हो जाते हैं विटामिन B, आयरन, कौपर और आयोडीन जैसे ततों की कमी से अक्सर यह समस्या होती है जो लोग छोटी छोटी बातों पर बहुत अधिक तनाव लेते हैं उनके बाल भी कम उम्मर में ही सफेद हो जाते हैं इतना ही नहीं जिन्हें घबराहट, पैनिक अटेक, डर, जलन, इत्यादी समस्यां बहुत अधिक होती हैं उनके साथ भी यह समस्या अधिक होती है कुछ लोगों को यह समस्या आनुवानशिक रूप से होती है ऐसी स्थिति में समस्या से निपटना बेहद मुश्किल होता है जो लोग अपनी स्वक्षता में अकसर कोता ही बरतते हैं उन्हें भी यह समस्या अधिक होती है खास तोर पर अगर बालों की सफाई सही तरीके से नहीं होती है तो भी यह समस्या हो सकती है लंबे समय तक बिमार रहने वाले लोगों के बाल भी जल्द सफेद होते हैं परियावरण में मौझूद प्रदूशन से कम उम्रे में बाल सफेद होते हैं बहुत अधिक केमिकल वाले शेंपू, केमिकल डाई या रंग और महक वाले तेल से भी बाल सफेद होते हैं रूटीन में लाएं ये बदलाव कम उम्रे में बाल सफेद होने से कुछ हद तक रोकना है तो अपनी जीवन शैली में आपको बदलाव करना होगा स्वस्त और संतुलित डाइट लें विटामिन बी से भरपूर भोजन दही हरी सबजियां गाजर केला इत्यादी का सिवन करें इनसे सीर में रक्त का प्रवाह ठीक होता है और बाल बेजान नहीं होते हैं केमिकल हेर कलर और डाई से दूर रहें कई बार इनके इस्तेमाल से कु या सरसों के तेल का इस्तेमाल करें इससे बालों की रंगत लंबे समय तक बरकरार रहेगी जिस तरह धूप में निकलने से पहले आप अपनी तवचा को स्टोल या स्काफ से ढखते हैं उसी तरह बालों को भी प्रदूशन से बचाना जरूरी है ट्रेफिक के बीच बालों क अपनी रंगत नहीं खोएंगे इसके लिए आप बेजीजक होकर आवला शीका काई इत्यादी का उपयोग करें आवले को ना सिर्फ डाइट में शामिल करें बलकि मेहंदी में लगा कर या घोल बना कर बालों की कंडिशनिंग करते रहें चाहें तो आवले को बारीक काट ल करें आवले की तरह ही कड़ी पत्ते को भी बारीक काट लें और घर्म नारियल तेल में मिलाकर सिर्फ पर लगाएं नेचुरल हेयर डाई का इस्तेमाल करें जैसे मेहंदी चाय पत्ती का पानी चुकंदर का रस इनसे बालों को जरूरी तत्तों भी मिलेंगे और इनका रंग भी बरकरार रहेगा यह बालों के जढ़ने को रोकता है इसके अलावा अगर मालीजे आपके बाल सफेद हो ही गये हैं तो आप एक उपाई कर सकते हैं घरीलू जिससे की आपको फायदा होगा इसके लिए आप नारियल ओयल लिजे दो चमच और निम्वू का रस लिजे और प्याज का रस इन तीनों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लीजे और इससे बादलों की स्केल्प में यानि की जड़ों में रूट में आप मालिश कीजिए फिंगर से आप कुंगलियों से करना है इससे पहले ध्यान रखें कि बाल क्लीन कर लें किसी भी अच्छे कंडिसनर से या सेंपू से बाल को अच्छे से धोलें इसके बाद बालों को सुख जाने दे इसके लिए तौलिये से पहले बालों को ढख करके छोड़ दे थोड़ी देर तक मले नहीं क्योंकि कमजोर बालों को अगर तौलिये से मलेंगे तो तूटते हैं आपके वहल उस पे डैप कर करके पानी को सुखा दें फिर सुखने दें और को फिर आप इस मिश्रण से इस लिक्विट से अपने बालों की जड़ों में मालिश करें हलके हाथों से और रात में करें ताकि सारी रात यह आपके हेड़ पर लगा रहे सिर पर लगा रहे जिससे कि आपके बाल मजबूत तो वो काले होने बंद हो जाएंगे रुक जाएंगे तो यह था आज का हमारा देश्री नुस खाफ सभी के लिए अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछे कौर महत्तों पूर्ण जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यबाद नमस्कार दोस्तों